नमस्ते दोस्तों, COMPETITIVE EXAM MASTER STUDY channel में आप सब लोगों का स्वागत है। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2022 देखने वाले हैं। ये वीडियो आपके आने वाले सभी COMPETITIVE EXAM के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है, इसलिए इस वीडियो का आप अंत तक जरूर देखिए। दोस्तों, इस वीडियो में हम मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार, अर्जुन पुरस्कार, ध्यानचंद पुरस्कार, द्रोणाचार्य पुरस्कार और मौलाना अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी, ये सभी पुरस्कार इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, हम वीडियो को शुरुआत करते हैं। युवा मामले एवं खेल मंत्रालय ने राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2022 की घोषणा की। खेलों में उत्कृष्टता को मान्यता प्रदान करने तथा पुरस्कृत करने हेतु प्रत्येक वर्ष राष्ट्रीय खेल पुरस्कार प्रदान किए जाते हैं। युवा मामले एवं खेल मंत्रालय राष्ट्रीय खेल पुरस्कार को प्रदान करते हैं। 2022 में युवा मामले और खेल मंत्री है अनुराग सिंह ठाकुर। राष्ट्रीय खेल पुरस्कार राष्ट्रपति द्वारा प्रदान किए जाते हैं। 2022 में भारत के 15वें राष्ट्रपति है श्री द्रौपदी मुर्मू। राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2022 के पुरस्कार विजेता नवंबर महीने की 30 तारीख को राष्ट्रपति भवन में भारत के राष्ट्रपति से अपने पुरस्कार प्राप्त करेंगे। खेलों में उत्कृष्टता को मान्यता प्रदान करने तथा पुरस्कृत करने हेतु प्रत्येक वर्ष राष्ट्रीय खेल पुरस्कार प्रदान किए जाते हैं। राष्ट्रीय खेल पुरस्कार छह श्रेणियों में प्रदान किए जाते हैं। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार चार वर्ष की अवधि में एक खिलाड़ी द्वारा खेल में के क्षेत्र में शानदार तथा सर्वाधिक उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए दिया जाता है। अर्जुन पुरस्कार चार वर्ष तक निरंतर उत्कृष्ट प्रदर्शन हेतु प्रदान किया जाता है। द्रोणाचार्य पुरस्कार प्रतिष्ठित अंतर्राष्ट्रीय खेल आयोजनों में पदक विजेता तैयार करने वाले प्रशिक्षकों को दिया जाता है। ध्यानचंद पुरस्कार खेल विकास में आजीवन योगदान के लिए प्रदान किया जाता है। राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार उन कॉरपोरेट संस्थानों एवं व्यक्तियों को दिया जाता है जिन्होंने खेल को प्रोत्साहित करने एवं विकास के क्षेत्र में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई हो। मौलाना अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी अंतर विश्वविद्यालय टूर्नामेंट में समग्र शीर्ष प्रदर्शन के लिए एक विश्वविद्यालय को प्रदान की जाती है। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2022। दोस्तों, यह पुरस्कार बहुत ही इंपॉर्टेंट है। भारत सरकार द्वारा दिया जाने वाला मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार यह भारत का सर्वोच्च खेल पुरस्कार है। इस पुरस्कार का पुराना नाम राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार था। इस पुरस्कार की शुरुआत 1991-1992 से की गई थी। यह पुरस्कार किसी वर्ष में किसी खिलाड़ी द्वारा किए गए खेलों में उत्कृष्ट एवं अभूतपूर्व प्रदर्शन के लिए दिया जाता है। इस पुरस्कार के तहत खिलाड़ी को सम्मान स्वरूप एक पदक, प्रशस्ति पत्र तथा 25 लाख रुपए नकद प्रदान किए जाते हैं। शतरंज खिलाड़ी विश्वनाथन आनंद यह पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम खिलाड़ी थे। 2022 में मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार यह शरद कमल अंचत को दिया गया है। इनका संबंध टेबल टेनिस खेल से है।
अर्जुन पुरस्कार 2022 यह पुरस्कार भारत सरकार द्वारा 1961 से प्रारंभ किया गया था। अर्जुन पुरस्कार उन खिलाड़ियों को दिया जाता है जिन्होंने पिछले तीन वर्ष में किसी खेल में राष्ट्रीय या अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उत्कृष्ट प्रदर्शन किया हो तथा उस खिलाड़ी में नेतृत्व क्षमता, खेल भावना तथा एवं अनुशासन के गुण हो। अर्जुन पुरस्कार में खिलाड़ी को पुरस्कार स्वरूप एक प्रशस्ति पत्र, अर्जुन की कांस्य प्रतिमा एवं पंद्रह लाख रुपए नकद प्रदान किए जाते हैं। 2022 में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए 25 खिलाड़ी को अर्जुन पुरस्कार प्रदान किए जाएंगे। सीमा पुनिया एथलेटिक खेल के लिए इन्हें पुरस्कार दिया जाएगा अर्जुन पुरस्कार। एलजोड पॉल इन्हें एथलेटिक खेल के लिए पुरस्कार दिया जाएगा। अविनाश मुकुंद सेबल इनका संबंध एथलेटिक खेल से है। लक्ष्य सेन इनका संबंध बैडमिंटन खेल से है। प्रणय एच एस इनका संबंध बैडमिंटन खेल खेल से है। श्री अमित इनका संबंध बॉक्सिंग खेल से है। निहकत जरीन इनका संबंध बॉक्सिंग खेल से है। भक्ति प्रदीप कुलकर्णी इनका संबंध शतरंज खेल से है। आर प्रज्ञानंद इनका संबंध शतरंज खेल से है। दीप ग्रेस इक्का इनका संबंध हॉकी खेल से है। सुशीला देवी इनका संबंध जूडो से है। साक्षी कुमारी इनका संबंध कबड्डी से है। दोस्तों, हमें बहुत बार एग्जाम में एक खिलाड़ी का नाम दिया जाता है और उसका संबंध किस खेल से है यह भी पूछा जाता है, इसलिए खेल को भी ध्यान में रखना बहुत जरूरी है। Nayan Moni Sequeira lawn ball, Sagar Kailas Ovalkar mallakhamb, Elavenil Valarivan shooting, Om Prakash Mitharwal shooting, Sreeja Akula table tennis, Vikas Thakur भारोत्तोलन, अंशु कुश्ती, सरिता कुश्ती, Parveen wushu, Mansi Girishchandra Joshi para badminton, Tarun Dhillon para badminton, Swapnil Sanjay Patil para तैराकी, जर्दीन अनिका जे बधिर बैडमिंटन। दोस्तों, इन 25 खिलाड़ियों को 2022 में अर्जुन पुरस्कार प्रदान किए गए हैं। द्रोणाचार्य पुरस्कार 2022। द्रोणाचार्य पुरस्कार का आरंभ 1961 से किया गया था। यह पुरस्कार ऐसे प्रशिक्षकों को यानी कोच को दिया जाता है जिनके द्वारा प्रशिक्षण किए गए खिलाड़ी या टीम ने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उत्कृष्ट प्रदर्शन किया हो। इस पुरस्कार के तहत प्रशिक्षकों को गुरु द्रोणाचार्य की कांस्य प्रतिमा, प्रशस्ति पत्र एवं द्रोणाचार्य पुरस्कार आजीवन श्रेणी में पंद्रह लाख रुपए नकद एवं द्रोणाचार्य पुरस्कार नियमित श्रेणी में दस लाख रुपए प्रदान किए जाते हैं।
द्रोणाचार्य पुरस्कार उत्कृष्ट प्रदर्शनों प्रदर्शकों को प्रशिक्षकों को के लिए द्रोणाचार्य पुरस्कार 2022 सात खेल प्रशिक्षकों को, चार खेल प्रशिक्षकों को नियमित श्रेणी के तहत तथा तीन खेल प्रशिक्षकों को आजीवन श्रेणी के तहत दिया जाने वाला है। द्रोणाचार्य पुरस्कार आजीवन श्रेणी में दिनेश जवाहर लॉर्ड इनको क्रिकेट के खेल के लिए दिया जाने वाला है। बिमल प्रफुल्ल घोष इन्हें फुटबॉल खेल के लिए, राज सिंह इन्हें कुश्ती खेल के लिए। द्रोणाचार्य पुरस्कार नियमित श्रेणी में चार लोगों को दिया जाने वाला है। जीवन जोत सिंह तेजा इन्हें तीरंदाजी खेल के लिए, मोहम्मद अली कंवर इन्हें बॉक्सिंग खेल के लिए, सुमा सिद्धार्थ शिरूर इन्हें पैरा शूटिंग खेल के लिए, सुजीत मान इन्हें कुश्ती खेल के लिए। इन चार प्रशिक्षकों को द्रोणाचार्य पुरस्कार दिया जाने वाला है आजीवन श्रेणी में। ध्यानचंद पुरस्कार 2022 भारत सरकार द्वारा वर्ष 2002 से यह पुरस्कार दिया जाता है। यह पुरस्कार खेलों में आजीवन उपलब्धि के लिए प्रदान किया जाता है। ध्यानचंद पुरस्कार उन खिलाड़ियों को दिया जाता है जिन्होंने न केवल खेलों में उत्कृष्ट प्रदर्शन किया हो, बल्कि सक्रिय खेल जीवन से संन्यास के बाद भी खेलों के विकास में महत्वपूर्ण योगदान दिया हो। इस पुरस्कार के तहत एक प्रशस्ति पत्र, धातु का तमगा तथा दस लाख रुपए नकद प्रदान किए जाते हैं। खेल एवं खेल 2022 में लाइफ टाइम अचीवमेंट के लिए ध्यानचंद पुरस्कार चार अनुभवी खिलाड़ियों को प्रदान किया जाएगा। ध्यानचंद पुरस्कार इन चार खिलाड़ियों को दिया जाने वाला है। अश्विनी अकुंजी सी एथलेटिक खेल के लिए, धर्मवीर सिंह इन्हें हॉकी खेल के लिए, बीसी सुरेश इन्हें कबड्डी खेल के लिए, नीर बहादुर गुरुंग इन्हें पैरा एथलेटिक खेल के लिए ध्यानचंद पुरस्कार दिया जाने वाला है। राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार 2022 राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार कॉरपोरेट संस्थानों, निजी एवं सार्वजनिक दोनों क्षेत्रों में खेल नियंत्रण बोर्डों, राज्य तथा राष्ट्रीय स्तर पर खेल निकायों सहित गैर सरकारी संगठनों को प्रदान किया जाता है, जिन्होंने खेल को प्रोत्साहन करने तथा उसके विकास के क्षेत्र में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई हो। राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार 2022 में तीन संस्थानों को और संघों को प्रदान किया जाने वाला है। राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार तीन संस्थानों को प्रदान किया जाना है। नवोदित और युवा प्रतिभा की पहचान और पोषण, Transstadia enterprise private limited, corporate सामाजिक उत्तरदायित्व के माध्यम से खेलों को प्रोत्साहन, कलिंग औद्योगिक प्रौद्योगिक संस्थान। विकास के लिए खेल, Ladakh ski and snowboard association.
मौलाना अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी। भारत सरकार द्वारा इस रनिंग ट्रॉफी की शुरुआत 1956-57 से की गई थी। इस ट्रॉफी को प्रतिवर्ष उस विश्वविद्यालय को प्रदान किया जाता है जिन्होंने अंत विश्वविद्यालय खेलों में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किया हो। इस ट्रॉफी में प्रथम पुरस्कार के रूप में ट्रॉफी तथा पंद्रह लाख रुपए नकद प्रदान किए जाते हैं। <clears throat> मौलाना अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी इस वर्ष गुरु नानक देव विश्वविद्यालय अमृतसर को दी गई है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो की लिंक अपने सभी दोस्तों में शेयर कीजिए। दोस्तों, ये वीडियो आपके आने वाले सभी एग्जामों जैसे C G L, C H S L, M T S और रेलवे के आने वाले एग्जाम्स और फूड कॉरपोरेशन और ऐसे अन्य सभी एग्जामों के लिए यह वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है, इसलिए आप इस वीडियो को एक से दो बार जरूर देखिए। अंत तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।